Hello friends, स्वागत है आप सभी का solution with Rishabh YouTube channel में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में air exercise for air force and navy के लिए लिया है, जिसमें कि आपको Airforce का एग्जाम देना है या Navy का एग्जाम देना है। तो आपको ये वीडियो देखने के बाद आपको दो क्वेश्चन यहाँ से आपके क्लियर हो जाएंगे जो कि प्रीपोजिशन से रिलेटेड होते हैं। हमेशा यहाँ से दो क्वेश्चन आपको पूछे जाते हैं, आपको क्वेश्चन ये देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन कॉन्सेप्ट यही रहेगा। ठीक है, जो मैं आपको कॉन्सेप्ट बताने वाला हूँ इस वीडियो में, तो आपको कॉन्सेप्ट यही मिल जाएगा, लेकिन क्वेश्चन चेंज हो सकता है। ठीक है, कितना भी क्वेश्चन चेंज करे लेकिन आपको कॉन्सेप्ट यही याद रखना है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला सेंटेंस है he has been ill blank yesterday. तो आपको याद रखना है जो फॉर है और दूसरा है सिंस। तो सिंस को जो है ये पॉइंट ऑफ टाइम होता है, ये होता है पॉइंट ऑफ टाइम और ये होता है पीरियड ऑफ टाइम। तो आप ये याद रखें, पीरियड ऑफ टाइम मतलब फॉर और सिंस मतलब पॉइंट ऑफ टाइम। तो यहाँ से मैं आपको एक बताना चाहूँगा, तो जो फोर है, जो फॉर है, फोर को आप रिलेट करिए फोर से। जो एफ ओ यू आर है, ये जो जो डिजिट है फोर, इसको आप रिलेटेड करिए फोर से। ठीक है, तो आप ऐसे याद रखिए फोर मतलब फोर, तो ये डिजिट है, तो आप हमेशा याद रखें जो फोर है तो ये डिजिट के लिए यूज होगा और जो सिंस है ये इसमें यूज करेंगे। ठीक है, तो इसमें जो पहले सेंटेंस में यस्टरडे दिया है तो आपको यहाँ पे सिंस लगाना है। अगला जो क्वेश्चन है, they have been learning English blank five years. तो यहाँ पे डिजिट दी है फाइव ईयर्स, तो यहाँ पे आपको फोर लगाना है। अगला सेंटेंस है, इसमें दिया है she has been cooking blank morning. तो आपको यहाँ पे डिजिट नहीं दिया है तो आपको यहाँ पे सिंस लगाना है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, इसमें आपको ही ट्रेवल्ड ब्लैंक ट्रेन, तो उसने ट्रेन से यात्रा की, इसका मतलब हो जाएगा तो यहाँ पे बाई हो जाएगा preposition, he travelled by train मतलब उसने ट्रेन से यात्रा की। अगर यहाँ पे बस होता तब भी यहाँ पे बाई लगाना है, तो आप ये पॉइंट याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है question number five, the book fell blank the ground. तो जो किताब है, जो किताब है ये ग्राउंड के ऊपर मतलब कि मतलब गिरी है। ठीक है, पुस्तक ज़मीन पर गिर गई, तो इसमें हो जाएगा ऑन। आप हमेशा याद रखें जो चीज़ जैसे किसी के ऊपर मतलब कि ऑन, मतलब किसी के जस्ट ऊपर टच में है, तो हमेशा आपको ऑन लगाना है। तो the book fell on the ground. अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, तो he threw himself blank the river. तो उसने अपने आप को, उसने खुद को ही जमी नदी में फेंक दिया, इसका मतलब हो जाएगा। तो इसमें हमेशा आपको इंटू लगाना है, जब किसी चीज़ के अंदर और गति में भी हो, जब कोई मोशन में भी हो और अंदर भी किसी के हो, तो यहाँ पे हमेशा आपको इंटू लगाना है। तो उसने अपने आप को जो है खुद को ही नदी में फेंक दिया, तो खुद को नदी में फेंका है तो नदी ये मान लो, इसको आप नदी मान लीजिए, तो उसको फेंका गया है तो एक मोशन में पहले गया होगा फिर नदी के अंदर गया होगा, तो इसमें आपको हमेशा इंटू लगाना है।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, इसमें आपको बताना है he has no taste blank music. तो आपको हमेशा याद रखना है टेस्ट के बाद हमेशा फॉर लगाना है, तो he has been no taste for music. अगला जो क्वेश्चन है question number eight, the head master was angry blank us. तो इसमें आपको सोच लीजिए क्या होगा। तो जब एंग्री के बाद कोई व्यक्ति हो, पर्सन हो, तो आपको यहाँ पे हमेशा विद लगाना है, ठीक है, विद हमेशा आपको लगाना है जब कोई पर्सन हो एंग्री के बाद। अगला जो क्वेश्चन है question number nine, she depends blank her mother. तो आपको जब किसी पे कोई डिपेंड है तो आपको हमेशा ऑन लगाना है, और अगर ऑप्शन में अपॉन होता, अगर ऑप्शन में अपॉन होता तो अपॉन भी सही था और ऑन भी सही है, तो she depends on her mother. अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, इसमें है take care blank your health. तो इसमें हो जाएगा टेक केयर ऑफ। हमेशा आप याद रखें टेक केयर ऑफ होता है take care of your health. तो इसमें इसका मतलब हो जाएगा कि अपनी सेहत का ख्याल रखें। अगला जो क्वेश्चन है question number eleven, the meeting has been put तो ब्लैंक। आप लोग सोच लीजिए इसमें क्या होगा। अगर इसमें हम ओ डबल एफ लगा देते हैं तो इसका मतलब हो जाएगा कि जो बैठक को टाल दिया गया है, मतलब इसका जो ओ डबल एफ है इसका मतलब होता है सेपरेशन, मतलब कि किसी चीज़ से अलग होना, ठीक है, किसी चीज़ से अलग होना मतलब कि ओ डबल एफ आपको लगाना है वहाँ पे। तो यहाँ पे है बैठक को टाल दिया गया है। अगर हम यहाँ पे ऑन लगाएं, प्रीपोजिशन अगर ऑन लगाएं तो बैठक है, ठीक है, तो बैठक टाइम पे है, इसका मतलब हो जाएगा अगर बैठक को कैंसिल कर दिया गया है तो यहाँ पे ऑफ हो जाएगा। अगर बैठक मतलब बैठक है तो यहाँ पे हो जाएगा ऑन। अगर बैठक को टाला नहीं गया है तो यहाँ पे ऑन लगाना है, अगर बैठक को टाल दिया गया है तो यहाँ पे लगाना है ऑफ, क्योंकि टाल दिया गया है तो कोई तो आएगा ही नहीं बैठक में, तो यहाँ पे सेपरेशन की बात की गई है इसलिए यहाँ पे ऑफ सही हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो ट्वेल्व है, इसमें आपको बताना है he cried blank the top of the of his voice. तो आपको यहाँ पे इसके बाद एट लगाना है, he cry he cried at the top his voice. अगला जो क्वेश्चन है question number thirteen, the glass fell blank the ground. मैंने अभी आपको बताया था फेल के बाद आएगा ऑन, क्योंकि ज़मीन के ऊपर है ना ग्लास, ठीक है, तो इसमें टच में है तो ये हमेशा आपको ऑन लगाना है किसी चीज़ के ऊपर हो जब। अगला जो क्वेश्चन है टेक ब्लैंक द रिस्पॉन्सिबिलिटी, तो हमेशा आपको यहाँ पे लगाना है टेक ऑन द रिस्पॉन्सिबिलिटी, मतलब किसी चीज़ के ऊपर है ना, ठीक है, तो इसका मतलब हो जाएगा कि अपनी जिम्मेदारी निभाओ, ठीक है। अगला जो क्वेश्चन है question number fifteen, he took blank his coat. तो आपको यहाँ पे, तो यहाँ पे आप ऑफ लगा देंगे तो इसका मतलब हो जाएगा कि जो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में है उसने अपना कोट उतार दिया। अगर हम यहाँ पे ऑफ की जगह ऑन लिख दें तो उसने अपना कोट पहन लिया, इसका मतलब हो जाएगा। तो यहाँ पे टुक ऑफ की बात की गई है तो यहाँ पे हमारा बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, टुक ऑफ मतलब कि उसने अपना कोट उतार दिया, तो यहाँ पे जो है ये सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा ओ डबल एफ।
अगला जो क्वेश्चन है question number 16, he does not listen blank me. तो आपको हमेशा याद रखना है लिसन के बाद हमेशा टू Preposition आता है, तो आप ये पॉइंट याद रखें, हमेशा यहाँ से क्वेश्चन बन जाता है। अगला जो क्वेश्चन है question number 17, she felt pity blank the poor. तो यहाँ पे हो जाएगा the pity for the poor. तो इसका मतलब हो जाएगा उसे गरीबों पर दया आ गई, तो she felt pity from the poor. अगला क्वेश्चन है question number 18, I agree blank you on his point. तो इसमें हो जाएगा I agree with you, I agree यहाँ पे हो जाएगा with, I agree with you on to his point. तो आप लोग इसको देख लीजिए, आई एग्री विद यू मतलब एग्री के बाद हमेशा आपको जब कोई पर्सन हो यू तो आपको विद लगाना है, ऑन टू हिज पॉइंट। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19, इसमें आपको दिया है she called blank me last night. तो कॉल्ड के बाद हमेशा ऑन लगाना है, आप ये याद रखें, she called on me last night. तो इसका मतलब हो जाएगा कि उसने कल रात मुझे फ़ोन किया। अगला जो क्वेश्चन है इसमें आपको थोड़ा सा चेंज करना है, यहाँ पे हो जाएगा she was born, she was born in 1982। तो आप थोड़ा सा यहाँ पे मिस्टेक हो गई थी, तो she was born in 1982 यहाँ पे, तो सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, इन यहाँ पे आएगा, तो आप पॉइंट याद रखें। अगले जो क्वेश्चन है question number 21, she was standing just blank the gate. तो जस्ट इनसाइड द गेट मतलब कि वह गेट के अंदर ही खड़ी थी, इसका मतलब हो जाएगा she was standing just inside the gate. अगला जो क्वेश्चन है question number 22, you should give up, यहाँ पे अप हो जाएगा गिव अप स्मोकिंग, मतलब गिव अप मतलब छोड़ देना, तो इसका मतलब हो जाएगा आपको धूम्रपान छोड़ देना चाहिए। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इसमें 23 है, शी प्रेफर्स मिल्क। आप हमेशा याद रखें जो प्रेफर है, प्रेफर के बाद हमेशा आपको टू लगाना है। आप हमेशा याद रखें प्रेफर के बाद हमेशा टू लगाना है, ना कि देन। तो यहाँ पे टू हमारा सही हो जाएगा, she he prefers milk to tea. अगला जो क्वेश्चन है मोहन डील्स ब्लैंक ग्रेन्स। तो जब किसी, जैसे किसी वस्तु की डील्स के लिए आई बात तो आपको हमेशा इन लगाना है। अगर किसी पर्सन के लिए बात आती, जब किसी पर्सन के लिए बात आई होती तो आपको डील के बाद यहाँ पे विद लगानी थी, ठीक है। जब डील किसी पर्सन से हो तो आपको विद लगानी है, अगर किसी चीज़ से हो, जैसे यहाँ पे अनाज की बात की गई है तो यहाँ पे आपको इन लगाना है। तो डील्स के बाद दो Preposition आती हैं, अगर डील्स के बाद विद आए तो यहाँ पे आपको पर्सन आगे होना चाहिए। अगर कोई सामान के लिए डील है तो इन आएगी, आप ये पॉइंट याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है question number 25, congratulations blank your success. तो कॉन्ग्रेचुलेशंस के बाद हमेशा ऑन आता है, तो कॉन्ग्रेचुलेशंस ऑन योर सक्सेस।
अगला जो क्वेश्चन है question number twenty six, you must listen to your teacher. तो आपको मैंने अभी बताया लिसन के बाद हमेशा टू आता है, तो ये आप याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है question number twenty seven, Satyavan looked blank his parents. तो इसमें आपको सत्यवान के बाद लुक्ड आफ्टर लगाना है कि सत्यवान लुक्ड आफ्टर मतलब देखभाल करना, तो लुक आफ्टर मतलब देखभाल करना, सत्यपाल अपने माता पिता की देखभाल करता था, इसका मतलब हो जाएगा। तो लुक्ड के बाद हमेशा आपको आफ्टर लगाना है, तो इसका मतलब हो जाएगा देखभाल करना। अगला जो क्वेश्चन है, some robbers broke blank my house. तो ब्रोक के बाद हमेशा आपको इनटू लगाना है, तो ब्रोक इनटू का मतलब हो जाएगा कि कुछ लुटेरे मेरे घर में घुस गए, इसका मतलब हो जाएगा ब्रोक इनटू का मतलब, तो ये आप याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है question number twenty nine, I am satisfied blank your work. तो सेटिस्फाइड विद योर वर्क, तो यहाँ पे विद हो जाएगा, सेटिस्फाइड विद योर वर्क। अगला जो क्वेश्चन है question number thirty, she has no house, she has no house to live blank, तो यहाँ पे हो जाएगा लिव इन, तो मतलब इसका हो जाएगा उसके पास रहने के लिए कोई घर नहीं है, तो इसका हो जाएगा live in. Thank you friends, अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। अगर चैनल पे पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।